आज जिस केस की मैं बात करने जा रही हूँ, उस केस की कहानी सुनाना मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। इनफैक्ट उस केस को पढ़ते टाइम मैं आपको बता नहीं सकती मेरे अंदर कितने मिक्स्ड इमोशंस आए थे। बट वीडियो तो बनानी थी इस केस पे। सो here we are Furuto का जन्म मिसातो साइतामा प्रिफेक्चर में हुआ। वो अपने पेरेंट्स, अपने बड़े भाई और अपने छोटे भाई के साथ रहा करती थी। एज अ टीनेजर उसने यशियो मिनामी हाई स्कूल को अटेंड किया था। वो पार्ट टाइम जॉब भी करती थी एक प्लास्टिक मोल्डिंग फैक्ट्री में। वो स्कूल के बाद वहाँ पे काम करने जाती थी और वो वहाँ पे अक्टूबर 1988 से काम कर रही थी। वो पार्ट टाइम जॉब इसीलिए कर रही थी क्योंकि वो चाहती थी कि वो अपनी ग्रेजुएशन के बाद एक ट्रिप पे जाए अपने खुद के पैसों से। आगे जाके फुरुतो की जॉब एक इलेक्ट्रॉनिक्स रिटेलर के यहाँ लग गई, जहाँ पे उसने आफ्टर ग्रेजुएशन काम करने के लिए प्लानिंग की थी। हाई स्कूल में फुरुतो को उसके क्लासमेट्स बहुत ज़्यादा पसंद करते थे। उसके ग्रेड्स हमेशा हाई होते थे और वो बहुत ही कम एबसेंट होती थी स्कूल में। वो एक पॉपुलर लड़की थी और काफ़ी सुंदर भी थी। उसके अपने सपने थे, वो एक सिंगर बनना चाहती थी। जिस रात फुरुतो को abducted कर लिया गया, उस रात वो घर जाकर आराम से टोनबो नाम के टेलीविज़न शो का फाइनल एपिसोड देखना चाहती थी। जिन लड़कों ने Junko Furuta को abducted किया था, उनका नाम था Hiroshi Miyano, Jō Ogura, Shinji Minato और Yasushi Watanabe. ये लोग 18, 17, 16 साल के थे, इससे ज़्यादा इन लोगों की एज भी नहीं थी। आगे जाके कोर्ट में इनको as A B C and D refer किया गया था डॉक्यूमेंट्स में। मियानो जो लड़का था वो इस क्राइम का लीडर था, Junko Furuta केस का। उसकी हिस्ट्री थी प्रॉब्लमैटिक बिहेवियर की सिंस एलिमेंट्री स्कूल, जैसे कि शॉपलिफ्टिंग, चोरी करना, स्कूल प्रॉपर्टी डैमेज करना। और अप्रैल 1986 में उसने एक प्राइवेट हाई स्कूल में एनरोल किया जो कि टोक्यो में था, लेकिन सेम साल उसने ड्रॉप आउट कर दिया, जिसके बाद उसने बहुत सारे क्राइम्स कमिट किए और उसकी ये सब चीज़ें बहुत जल्दी एस्केलेट हो गई, यानी कि उसकी जो क्राइम करने की आदत थी वो बढ़ती चली गई, जिसके बाद वो एक गैंगस्टर बन गया और फ्रीक्वेंटली उसने रेप क्राइम्स करना स्टार्ट कर दिए। अब आ जाते हैं हम 25 नवंबर 1988 की तरफ। मियानो और मिनातो मिसातो नाम की जगह के आसपास घूम रहे थे और उनकी इंटेंशन थी किसी अकेली लड़की को रॉब करके उसका रेप करना। अब साढ़े आठ बज चुके थे, उन लोगों ने फुरुतो को देख लिया बाइक चलाते हुए।
यानी कि साइकिल चलाते हुए। वो अपने घर जा रही थी, उसकी शिफ्ट खत्म हो गई थी उसकी जॉब से। अब मियानो के ऑर्डर्स के अंडर मिनातो ने फरूतो की बाइक को किक कर दिया और भाग गया सीन से। अब मियानो बड़ा अच्छा लड़का बन के फरूतो के पास आया और ऐसे बिहेव कर रहा था कि मैंने बाई एक्सीडेंट ये चीज देख लिया है, लाओ मैं आपकी हेल्प कर देता हूँ और मैं आपको घर पहुंचा देता हूँ। अब उसका उसने ट्रस्ट गेन कर लिया ये चीज करके, बट वो फरूतो को उसके घर सेफली छोड़ के नहीं आया, वो उससे उसकी जगह एक वेयर हाउस ले गया। वहां जाकर उसने फरूतो का रेप किया। फरूतो का वेयर हाउस में रेप करने के बाद उसने उसको धमकी दी कि वो उसको मार देगा अगर वो उसकी बात नहीं मानेगी तो, और होटल में ले जाके उसने उसका दोबारा से रेप किया। अब होटल से मियानो ने क्या किया, उसने मिनातो और उसके दूसरे दोस्तों को होटल में बुला लिया, वो जो लड़का था Jō Ogura और Yasushi Watanabe, और उन्हें रेप के बारे में बहुत ब्रैगिंग कर रहा था कि देखो भाई मैंने तो उसके साथ ये किया वो किया, लाइक जैसे करते हैं कुछ लड़के। अब अगूरा ने मियानो से पूछा कि एक काम करते हैं ना, इसको घर क्यों जाने दें, इसको कैप्टिविटी में रखते हैं ना अपने पास, और लोग जो आएंगे उनको अलाउ करेंगे कि वो भी इसको सेक्सुअली असॉल्ट करें। ये उन निकम्मों ने अपने दिमाग में सोच लिया था। ये जो ग्रुप था जिसने बेचारी Junko Furuta को abducted किया था, इनकी हिस्ट्री थी गैंग रेप करने की, और उन लोगों ने रिसेंटली एक लड़की को किडनैप करके रेप भी कर रखा था, जिसके बाद उन्होंने उसको रिलीज कर दिया था। अब रात के तीन बज गए। मियानो फरूतो को एक पास के ही पार्क में ले गया जहां पे मिनातो, अगूरा और वातानाबे भी थे। उन लोगों को Junko Furuta का घर का एड्रेस पता लग गया था, क्योंकि उसके बैग में एक नोटबुक थी जिसके अंदर उसका एड्रेस लिखा हुआ था। यानी कि उन लोगों ने फरूतो को ये बता दिया कि बेटा हमें तेरे घर का एड्रेस पता है, तो अगर भागने की कोशिश करेगी तो हम एक गैंग को जानते हैं यकूजा, वो तेरे परिवार वालों को जान से मार देंगे। अब क्या हुआ, उन चार कमीनों ने फुरुता को ओवर पावर कर लिया और उसको एक घर के अंदर ले गए, आयासे डिस्ट्रिक्ट की। उस घर को मिनातो के पेरेंट्स ने ओन कर रखा था, यानी कि मिनातो के पेरेंट्स का घर था वो, जो कि उनका रेगुलर गैंग हैंग आउट बन चुका था। अभी मुझे ना फुरुता और फुरुतो एकदम से मेरे मुंह से निकल रहा है, सॉरी, फुरुता एकदम थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है बिकॉज आदत नहीं है ना जापानीज नेम्स लेने की, तो माफ करना अगर मैं फुरुता की जगह फुरुतो बोल दूँ, कुछ गलत बोल दूँ तो, क्योंकि थोड़ा हैबिट नहीं है। अब आ जाता है 27 नवंबर। 27 नवंबर को फुरुता के पेरेंट्स क्या करते हैं, पुलिस को कांटेक्ट करते हैं। अब ये चीज़ उसके किडनैपर्स को पता चल जाती है और वो क्या करते हैं, वो जनको को फोर्स करते हैं और बोलते हैं कि अपनी मम्मी को 3 बार कॉल करके उनको कन्विंस करके तू घर से भाग गई है और सेफ है और कुछ फ्रेंड्स के साथ रह रही है। और उन लोगों ने फुरुता को इस चीज़ के लिए भी फोर्स किया कि वो पुलिस इन्वेस्टिगेशन रुकवाए। इतना ही नहीं, जब मिनातो के पेरेंट्स घर पे होते थे तब फुरुता को उसकी गर्लफ्रेंड की तरह एक्ट करना पड़ता था फोर्सफुली, क्योंकि ऑब्वियसली उन क्रिमिनल्स के हिसाब से मिनातो के पेरेंट्स को पता नहीं चलना चाहिए कि वो लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे। अब Junko Furuta को अपनी गर्लफ्रेंड बनाने का जो ये इनका ड्रामा था, ढोंग था, इस ढोंग को उन लोगों ने ड्रॉप कर दिया जब उन लोगों को क्लियर हो गया कि मिनातो के पेरेंट्स पुलिस को रिपोर्ट नहीं करेंगे। मिनातो के पेरेंट्स ने आगे जाके ये चीज क्लेम की कि उन लोगों ने ये सब के बीच में इंटरवीन इसलिए नहीं किया क्योंकि उनको खुद के बच्चे से डर लगता था, क्योंकि वो बहुत ज्यादा वॉयलेंट लड़का था और वो ग्रो होता जा रहा था इस तरीके से। अब 28 नवंबर की रात को मियानो ने दो लड़कों को इनवाइट किया, तेत्सुओ नकुमारा और कोइची इल्हारा। तो वो मिनातो के घर में आए, वो ऊपर गए, ऊपर के कमरे में जहाँ पे जनको बैठी हुई थी। उसने लॉन्ग स्लीव टी शर्ट पहनी हुई थी, एक स्कर्ट पहनी हुई थी जो कि मियानो ने एक क्लोथिंग स्टोर से चुराई थी। उन लोगों ने खांसी की दवाई पी और ऐसे प्रिटेंड किया कि जैसे कि ये ड्रग्स है, और हाई एक्ट करने लगे कि वो हाई हो गए। फुरुता ने भागने की कोशिश करी, वो बहुत घबराई हुई थी और वो चिल्ला रही थी। मियानो ने उसकी टांगे पकड़ी और इल्हारा ने उसके मुंह पे पिलो रख दिया। जो पेरेंट्स थे वो उठ गए थे और वो चेक करने गए कि ये आवाज कहाँ से आई, जिस पर मिनातो ने बोला कि कुछ भी नहीं हुआ, कुछ भी नहीं है। जिसके बाद उस ग्रुप ने फुरुता का दोबारा से गैंग रेप किया। अब इस टाइम पे वो अनकॉन्शियस हो गई थी, घर की छत को देख रही थी और ब्लिंक नहीं कर रही थी। इस ग्रुप ने उस बेचारी लड़की को, उस बेचारी बच्ची को 40 दिन उस घर में कैप्टिव रखा, उस घर में बंदी बना के रखा, जहां पे उन लोगों ने उसको रिपीटेडली मारा, रेप किया और टॉर्चर किया। इनफैक्ट उनका इतने से भी मन नहीं भरा तो उन लोगों ने बाहर से आदमी और टीनेज बॉयज को बुलाकर इनकरेज किया कि वो उसको रेप करे। लाइक मुझे एक चीज समझ नहीं आती, चार बंदे यहाँ पे खराब है, चार बंदों की रेपिस्ट मेंटालिटी है, लेकिन वो जो बाहर से आदमी और लड़के आ रहे हैं उनमें से एक भी ऐसा नहीं है जिसको बुरा नहीं लग रहा उस लड़की के लिए। इतने, इतना क्या हवस है भाई, इतनी क्या हवस है कि तुम्हें नहीं दिख रहा कि एक लड़की जिसको बंदी बनाया हुआ है उसके साथ रिपीटेडली रेप हो रहा है, तुम भी इन्वॉल्व हो रहे हो भाई। तो इस केस में चार लोग रेपिस्ट नहीं है ब्रो, इस केस में बहुत लोग रेपिस्ट हैं जिनके नाम I don't know लिखे क्यों नहीं है, लिखे होने चाहिए, हर बंदे का नाम लिखा होना चाहिए इस केस में। उस बेचारी के साथ कितना गलत किया यार इन लोगों ने, कितना गलत। इस केस की जो डिटेल्स है ना इतनी ज्यादा डिस्टर्बिंग है, इतनी ज्यादा डिस्टर्बिंग है। एज अ गर्ल सोचने में भी इतना बुरा लग रहा है ना। मतलब मैंने इस केस को बहुत पहले ही पढ़ लिया था, देख लिया था, सब कर लिया था, बट मेरी हिम्मत नहीं थी कि मैं इस केस पे वीडियो बनाऊं, बिल्कुल हिम्मत नहीं थी। उन चार राक्षसों ने, मेरा तो मन बहुत गंदी गाली देने का कर रहा है बट मैं गाली नहीं दे सकती। सो उन लोगों ने लिटरली उसके प्यूबिक हेयर शेव करे, उसको म्यूजिक पे बिना कपड़ों के डांस करने के लिए मजबूर किया, उसको उन लोगों के आगे मास्टरबेट करने को बोला और उस बेचारी को बालकनी में ठंड में थोड़े कपड़े छोड़कर उसकी बॉडी पे उसको बालकनी में छोड़ दिया, including match, metal rod, bottle.
और उसको भारी मात्रा में अल्कोहल पिलाया, दूध पिलाया और पानी पिलाया। उसको बहुत सारी सिगरेट्स एट वंस पीने के लिए फोर्स किया गया और उसको पेंट थिनर इनहेल करने के लिए भी फोर्स किया गया। एक इंसिडेंट में मियानो ने फुरुता की लेग्स को रिपीटेडली यानी कि बार बार लाइटर के फ्लूइड से जलाया, उसकी लेग्स एंड आर्म्स को भी। दिसंबर के एंड तक फुरुता की इतनी बुरी हालत हो गई थी, वो इतनी ज़्यादा पतली सूख गई थी बिकॉज़ उसको खाना नहीं देते थे वो लोग। बिल्कुल थोड़े थोड़े अमाउंट में उस बेचारी को खाना देते थे, सिर्फ़ दूध देते थे पीने के लिए। और उसके शरीर पे इतनी सिवियर इंजरीज थी, इतने बर्न्स थे कि वो नीचे जाके टॉयलेट तक नहीं जा पाती थी। और जिस रूम में वो रहती थी, वहीं तक की वो हो गई थी क्योंकि उसके अंदर बिल्कुल भी जान नहीं थी चल के वो नीचे जाए। उस बेचारी की अपीयरेंस इतनी बुरी हो गई थी, ड्रास्टिकली इतनी गंदी हो गई थी उसकी अपीयरेंस, क्योंकि उसके ऊपर इतनी गंदी तरीके से टॉर्चर किया गया था। उसका फेस पूरा सूज गया था और उसके फीचर्स नहीं दिख रहे थे, उसकी आँखें, नाक वाक नहीं दिख रहा था, उसका फेस पूरा इतना सूज गया था। उसके शरीर में सड़ने की स्मेल आ रही थी, जिस स्मेल की वजह से उन चार लड़कों का फरूता के अंदर सेक्सुअल इंटरेस्ट लूज हो गया। भाई साहब, एज अ रिजल्ट उन हर सॉरी एज अ रिजल्ट उन लड़कों ने एक 19 साल की लड़की को किडनैप करके गैंग रेप किया, जैसे कि उन लोगों ने फुरुता के साथ किया था, और वो भी बेचारी अपने घर जा रही थी। 4 जनवरी 1989 को जो मियानो था वो कोई गेम हार गया था किसी बंदे से, तो उसको गुस्सा आ रहा था, तो उसने सोचा कि यार ये मैं लेके आया हूँ ना ये ऑब्जेक्ट, इसके ऊपर गुस्सा निकालता। और उसने क्या किया, लाइटर का फ्लूइड उसकी बॉडी पे डाल दिया और उसको आग लगा दी। फुरुता ने कोशिश की कि वो आग बुझा ले, बट ऐसा नहीं हो सकता ना, जब तुम्हारे ऊपर आग लगी हो तो कितना मुश्किल है बुझाना भाई आग को। जिसके बाद वो बेहोश हो गई, रिस्पॉन्स नहीं कर रही थी, और उन लोगों ने फिर भी उसको पंच करना स्टार्ट कर दिया। उन लोगों ने एक कैंडल जलाई और हॉट वैक्स उसके फेस पे डाली। दो छोटी कैंडल्स उन लोगों ने उसके आईलिड्स पे डाली और उसको अपना खुद का यूरिन पीने के लिए फोर्स किया गया। उसको लातें मारी गई और उसके शरीर से बहुत खून आ रहा था और पस निकल रही थी। उन लड़कों ने अपने हाथों को प्लास्टिक बैग से कवर किया और उसको पीटते रहे, और उसके पेट पे ना उन लोगों ने आयरन बॉल होती ना, आयरन एक्सरसाइज बॉल, वो ड्रॉप कर दी बहुत टाइम तक। सोचो कितनी भारी बॉल होती है वो। दो घंटे तक उन लोगों ने ये अटैक किया उस बच्ची पे। अब इतनी ज्यादा हद हो गई, उसको जला दिया, उसको पीट लिया, उसके ऊपर आयरन बॉल डाल ली, उसको कैंडल से टॉर्चर कर लिया कि अब वो सहन नहीं कर पाई।
और वो मर गई। उसकी मौत को 24 घंटे भी नहीं हुए थे। मिनातो ने अपने भाई को कॉल करके बोला कि यार ये तो मुझे लग रहा है कि मर गई। अब उसको डर लग रहा था कि यार मुझे मर्डर के उसमें तो मुझे डाल देंगे जेल में, यार ये तो गलती हो गई तो मर गई। अब उस ग्रुप ने उसकी बॉडी को एक ब्लैंकेट में लपेटा, ट्रैवल बैग में डाला और उसकी बॉडी को 55 यूएस गैलन यानी कि 210 लीटर के ड्रम में भर दिया, जिस ड्रम के अंदर वेट कंक्रीट था। आठ बजे के करीब उन लोगों ने उसे लोड किया और उस ड्रम को एक सीमेंट ट्रक के अंदर डाल दिया। जब उसे बंदी बना के रखा था तब फुरुता ने बहुत बार मेंशन किया था उन लड़कों को कि वो रिग्रेट करती है कि वो तोनबो का फाइनल एपिसोड नहीं देख पाई। मियानो को उस एपिसोड का टेप मिल गया था और जब वो फुरुता को ट्रैवल बैग में डाल रहा था ना उसकी बॉडी को, तो उस ट्रैवल बैग के अंदर उसने उस टेप को डाल दिया। और लेटर उसने एक्सप्लेन किया कि उसने ऐसा इसलिए किया बिकॉज़ वो नहीं चाहता था कि उसकी आत्मा उन्हें हॉन्ट करे, क्योंकि उसकी लास्ट विश यही थी। वाह रे आदमी वाह, एक लड़की को रेप करके सेवरल टाइम्स, दूसरों से रेप करा के, टॉर्चर करके, मार के, पीट के, सब चीजें करवा दी उसके साथ, सब चीज उससे करवा ली। उसके बाद जब वो मर गई तब तेरी फट रही है क्योंकि उसकी आत्मा ना आ जाए तेरे पास। भाई साहब, 23 जनवरी 1989 को मियानो और ओगुरा अरेस्ट हो गए थे क्योंकि उन लोगों ने उस 19 साल की लड़की का भी रेप किया था जो फरूता के बाद लेके आए थे, उसके जुर्म में वो अरेस्ट हो गए। अब 29 मार्च आया, दो पुलिस ऑफिसर्स उनके पास आए इंटेरोगेट करने क्योंकि काफी औरतों के अंडरवेयर मिले थे उनके एड्रेस पे। इंटेरोगेशन के दौरान मियानो को लग रहा था कि इन दोनों पुलिस ऑफिसर्स में से एक को तो पक्का पता है कि मैंने फुरुता का मर्डर किया है। उसको लग रहा था कि जो ओगुरा नाम का बंदा है उसने कन्फेस कर दिया है कि उन लोगों ने फुरुता के साथ क्या किया है। अब मियानो ने इस कंफ्यूजन में पुलिस को बता दिया कि फुरुता की बॉडी कहाँ है। अब पुलिस हो गई कंफ्यूज कि ये क्या सीन है भाई, ये क्या बात कर रहा है। अब मियानो के कन्फेशन से चौंकी हुई पुलिस जाकर उस ड्रम को ढूंढती है। अब उनको वो ड्रम मिल जाता है जिसके अंदर फुरुता की बॉडी होती है। सेम डे उसे फिंगरप्रिंट्स के थ्रू आइडेंटिफाई किया जाता है। एक अप्रैल 1989 को ओगुरा को अरेस्ट कर लिया जाता है for a separate sexual assault और सब्सिक्वेंटली उसको दोबारा से अरेस्ट किया जाता है फुरुता के मर्डर के लिए। और जिन लोगों ने फुरुता का रेप करने में पार्ट लिया था उनको ऑफिशियली आइडेंटिफाई कर लिया जाता है, including Tetsuo Nakamura and Koichi Ilhara. So जब ये लोग अरेस्ट वेरेस्ट हो गए उसके बाद जस्टिस वस्टिस कुछ नहीं मिली, जानने का भी कोई फायदा नहीं, कोई जस्टिस वस्टिस नहीं मिली उनको। कुछ कुछ आठ आठ नौ नौ साल की सजाएं सुना दी। अब वो मस्त घूम रहे हैं अपना और रिग्रेट एक के भी दिल में नहीं है, ठीक है। हालांकि ये हुआ कि जो Junko Furuta थी, उसके पेरेंट्स ने सिविल केस जीत लिया था उन, उस मिनातो के पेरेंट्स के अगेंस्ट, क्योंकि उन्हीं के घर में सारा क्राइम हुआ था, तो उनको पचास मिलियन डॉलर्स देने पड़े थे उनको घर वर बेच के। इसके अलावा उसको कोई जस्टिस वस्टिस नहीं मिली और ना ही उन बंदों को रिग्रेट हुआ, कोई रिग्रेट नहीं हुआ। लोग बोलते हैं नॉट ऑल मैन, ठीक है मानती हूँ नॉट ऑल मैन, मानती हूँ, ठीक है, हैं अच्छे लड़के भी इस दुनिया में, बट माइनॉरिटी में है। कड़वा है बट सच है, माइनॉरिटी में है ब्रो, क्योंकि अगर मेजॉरिटी में होते तो लड़कियां सेफ होती, बट नहीं है, आज भी नहीं है। ये केस 1988 का केस है, सोचो। निर्भया का केस हमारी दिल्ली में हुआ, ठीक है, और भी केसेस होते हैं, आपको पता ही है, छोटी बच्चियों के साथ रेप, आठ आठ नौ नौ साल की बच्चियों के साथ रेप। अभी मैंने एक केस पढ़ा रिसेंटली, उस केस में नौ साल की बच्ची का गैंग रेप कर दिया। ब्रो क्या क्या किस चीज़ की कमी है जो तुम्हारे दिमाग इतने फिर जाते हैं? मेंटली इम्बैलेंस्ड हो, क्या चीज़ है, क्या चीज़ है, क्या चीज़ लानी चाहिए? सेक्सुअल एजुकेशन लानी चाहिए कि डंडे से इन लोगों को समझाना चाहिए कि इनके ऊपर लगाम लगा के रखनी चाहिए। लड़कियों पर लगाम लगा के रखने की कोशिश करते हैं लोग, लोग गलत बंदे को पकड़ते हैं ना, यही तो प्रॉब्लम है यार। मैं एक सिंपल सी बात बोलूंगी, एकदम सिंपल सी, तुम जितने भी केसेस उठा के देख लेना क्रिमिनल्स के, चाहे वो रेपिस्ट हो, चाहे वो सीरियल किलर्स हो, चाहे वो मर्डरर्स हो, जो भी हो, आप केसेस उठा के देख लेना, सबके बचपन ट्रॉमेटाइजिंग रहे हैं, ठीक है। उनके बचपन में उनको ढंग की ना शिक्षा मिली है, ना ढंग का बचपन मिला है, तो वो बड़े होके क्रिमिनल्स बन जाते हैं। वो कोपिंग मैकेनिज्म अलग-अलग तरीके के ढूंढ लेते हैं, फिर उनका ऑब्सेशन बन जाता है और फिर वो रेपिस्ट बन जाते हैं, सीरियल किलर्स बन जाते हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा। मॉरल वैल्यूज कहाँ से आएंगी जब सिखाने वाले प्रेजेंट नहीं होते उनकी लाइफ में। उठा के देख लेना कहीं भी, कोई भी केस उठा के देख लेना, सब, सब ये क्रिमिनल्स हैं ना, इनकी सबकी हिस्ट्रीज खराब होती हैं, सबकी लाइफ हिस्ट्रीज खराब होती हैं। तो जब तुम्हारे घर में बच्चे पैदा होते हैं ना, बेटा जब पैदा होता है और बेटी पैदा होती है, तो उन दोनों के बीच में ना ये ड्रामेबाजी मत करना कि तू लड़की है तो तू घर में रह, लड़का तो तू जायश कर, नहीं, ये ड्रामेबाजी मत करना। अपने लड़के को भी सिखाओ कि जब तू बाहर जाता है ना तो तेरी प्रेजेंस में किसी औरत को अनसेफ फील नहीं होना चाहिए, ये तेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और अपनी लड़की को सिखाओ कि बेटा डरना नहीं है किसी से। तुम लड़कियों को डरना सिखाते हो और लड़कों को जाके सीना चौड़ा करके बाहर जा, मर जा, कर जो मर्जी कर रहा हो, कुछ होश ही नहीं है पेरेंट्स को। पेरेंट्स को कुछ पता नहीं होता उनके लड़के क्या लौंडे लपाड़े बाहर क्या मुंह मार रहे, क्या कर रहे हैं, किस लड़की का रेप कर रहे हैं, किस लड़की को छेड़ रहे हैं, कोई घंटा नॉलेज नहीं होती, क्योंकि आदमी है भाई। क्योंकि यार मैंने कितने पॉलिटिशियंस को ये बकवास करते देखा है। अब चाउमीन खाते हैं आजकल यंगस्टर्स तो उनकी सेक्सुअल डिजायर्स बढ़ रही है तो वो रेप कर देते हैं। What is this bullshit? क्या बकवास कर रहे हो तुम? कोई एक पॉलिटिशियन बोल रही है कि अगर रेप हो तो enjoy it. Are you fucking serious? एक लेडी होके how can you say that?